होटल शुबम रिजॉर्ट पर गुरुवार को पुलिस ने च्छापामार कारेवाई को अंजाम दिया था इस पूरे घटना करम में पुलिस ने सपानेता समित साथ लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्च कर देव व्यापार के एजेंटों को जेल भेजा है वहीं पकड़ी गई विदेशी युफ्तियों को नारी निकेतन में भेजा गया है ताज रगरी में चल रही सेक्स रेकिट मामले में पुलिस के अलाधिकारियों ने अपनी नज़र टेड़ी कर ली है ताज गंज पुलिस ने सपानेता राकेश अगरवाल समेथ साथ लोगों के खिलाफ अनैतिक देव व्यापाहरा दीनियम के तहत मुकदमा दर्च किया है फरजी आदारकार्ट मिलने पर विदेशी युफ्ती के खिलाफ धोका दड़ी और कूट रचित दस्तावेच तयार कराने की धारा लगाई है मौके से गिरफतार युफ्तियों को नारी निकेतन और उनके दोनों एजेंटों को अदालत के आदेश पर जेल भेज दिया गया है इस पूरे ऑपरेशन में जिला उद्धार अधिकारी की एहम भूमी का रही है मिंदर सिंग ही लगातार साथ दिनों से ग्राहक बन कर देवियापार के एजेंट भीमा से बात कर रहे थे विश्वास होने पर भीमा ने मिंदर सिंग के वाटसेप पर दो विदेशी युफ्तियों के फोटो डाले थे जब जिला उद्धार अधिकारी ने एजेंट से युफ्तियों की कीमत पूची तो उन्होंने एक घंटे के चार हजार पूरी रात के पच्चिस हजार रुपे बताए थे इस पूरे उपरेशन को एक कोड दिया गया था जिसका नाम था साथी लेकिन अब सवाल यह उठता है कि ताजनगरी में इस रिजॉर्ट तक पहुँचने के लिए तीन बेरियर पार करने होते हैं जिन पर सुबह से लेकर शाम तक पुलिस बल तैनात रहता है सबसे बड़ी बात यह है कि इस जिस्म फरोशी के अड़े से सुरक्षा का कार्याले भी महज 200 किलोमेटर की दूरी पर है फिर भी कितने धडलने से इस होटल में जिस्म फरोशी का धंदा गुलजार हो रहा था पूर्व में भी ऐसे कई वियपार के अड़े पर पुलिस ने चापामार कारवाई को अंजाम दिया था लेकिन सत्ताधारी नेताओं के दवाब के चलते पुलिस ने होटल संचालकों को क्लींग चिट दे दी थी लेकिन अब देखना यह होगा कि सपानेता राकेश अगरवाल के खिलाव कठोर कारवाई करती है या फिर इस बार भी राजनीतिक दल पुलिस महकमे पर भारी पड़ेगा प्राताहदरपन न्यूस के लिए मुकेश ठाकुर की रिपोर्ट